नमस्कार, आज मैं आपको विश्वकर्मा पूजा के बारे में संपूर्ण जानकारी देने जा रही हूँ। हिंदू पंचांग के अनुसार हर साल विश्वकर्मा पूजा कन्या संक्रांति को होती है। धार्मिक मान्यता के अनुसार इसी दिन भगवान विश्वकर्मा का जन्म हुआ था। एक कथा के अनुसार संसार की रचना के आरंभ में भगवान विष्णु सागर में प्रकट हुए। विष्णु जी की नाभि कमल से ब्रह्मा जी दृष्टिगोचर हो रहे थे। ब्रह्मा जी के पुत्र धर्म का विवाह वस्तु से हुआ। धर्म के 7 पुत्र हुए। उनके 7वें पुत्र का नाम वास्तु रखा गया, जो शिल्प शास्त्र की कला से परिपूर्ण थे। वास्तु के विवाह के पश्चात उनका एक पुत्र हुआ जिसका नाम विश्वकर्मा रखा गया, जो वास्तुकला के अद्वितीय गुरु बने। इसलिए उनके जन्म के दिन को विश्वकर्मा पूजा, विश्वकर्मा डे और vishwakarma jayanti भी कहा जाता है। कुछ लोग दिवाली के अगले दिन भी विश्वकर्मा पूजा करते हैं। भगवान विश्वकर्मा को देवताओं का शिल्पकार, वास्तुशास्त्र का देवता, प्रथम इंजीनियर, देवताओं का इंजीनियर और मशीन का देवता कहा जाता है। विष्णु पुराण में विश्वकर्मा जी को देव बड़ई कहा गया है। माना जाता है कि भगवान विष्णु का सुदर्शन चक्र और भगवान शिव का त्रिशूल भी विश्वकर्मा जी ने ही बनाया था। कहते हैं कि उन्होंने कई देवी देवताओं के लिए अस्त्र शस्त्र, घर, नगर और आभूषण आदि का निर्माण किया था। इस वजह से निर्माण और सृजन से जुड़े लोग vishwakarma jayanti पर श्रद्धा भाव से पूजा करते हैं। भगवान विश्वकर्मा की पूजा के दिन फैक्ट्रियों, ऑफिस और उद्योगों में लगी हुई मशीनों की पूजा की जाती है। इस दिन विश्वकर्मा भगवान की पूजा करके लोग उनसे कारोबार में उन्नति का वरदान मांगते हैं। जो लोग इंजीनियरिंग, आर्किटेक्चर, शिल्पकला, बुनाई, चित्रकारी, कलाकारी, उद्योग, वेल्डिंग और मशीनों के काम से जुड़े हुए हैं, वे खास तौर से इस दिन को बड़े ही उत्साह के साथ मनाते हैं। इस दिन मशीनों, दफ्तरों, कारखानों की अच्छे से साफ सफाई की जाती है। साथ ही भगवान विश्वकर्मा की मूर्ति या चित्र की स्थापना की जाती है। घरों में लोग अपनी गाड़ियों, कंप्यूटर, लैपटॉप व अन्य मशीनों की पूजा करते हैं। घरों में जितने भी बिजली के उपकरण हैं या वाहन हैं, उन सभी की इस अवसर पर अच्छे से सफाई करनी चाहिए। मंदिर में विश्वकर्मा भगवान की मूर्ति या फोटो की विधिवत पूजा करने के बाद आरती की जाती है।
अब मैं आपको विश्वकर्मा पूजा के लाभ के बारे में बताती हूँ। मान्यता है कि विश्वकर्मा पूजा करने वाले व्यक्ति के घर में धन धान्य तथा सुख समृद्धि की कभी कोई कमी नहीं रहती है। इस पूजा की महिमा से व्यक्ति के व्यापार में वृद्धि होती है तथा सभी मनोकामना पूरी हो जाती है। ऐसी मान्यता है कि vishwakarma jayanti के दिन भगवान विश्वकर्मा की पूजा सभी लोगों को करनी चाहिए, क्योंकि सृष्टि में जो भी सृजन और निर्माण हो रहा है उसके मूल में भगवान विश्वकर्मा ही हैं। अब मैं आपको विश्वकर्मा पूजा की विधि के बारे में बताती हूँ। ये पूजा आप चाहें तो पंडित जी से करवा सकते हैं और खुद भी कर सकते हैं। इस दिन सुबह जल्दी उठकर अपने घर के अस्त्र शस्त्रों, मशीनों और वाहनों को धोकर साफ कर लें। अगर वो धोने वाले ना हों तो साफ कपड़े से अच्छी तरह पोंछकर ही पूजा स्थान पर रखना है। फिर स्नान करके स्वच्छ वस्त्र पहन के शुभ मुहूर्त के समय अपने फैक्ट्री, ऑफिस या घर में पूजा करने बैठें। पूर्व दिशा की तरफ मुख करके एक चौकी रखें, उस पर गंगा जल छिड़क के शुद्ध कर लें। फिर उसके ऊपर एक पीला या लाल कपड़ा बिछा लें। उस पर थोड़े चावलों पर विश्वकर्मा जी की तस्वीर या मूर्ति रखें। वहीं थोड़े चावलों पर गणपति जी को विराजमान करवाएं। फिर कलश की स्थापना करें। कलश की स्थापना के पहले एक अष्टदल कमल बना लें, उस पर सतनजा मतलब 7 प्रकार के अनाज रखें। फिर तांबे या मिट्टी का लोटा, उसमें जल भर के उस पर मौली बांध के स्वास्तिक का चिन्ह बना के अष्टदल कमल के ऊपर रखें। उसके अंदर एक सिक्का, हल्दी, एक सुपारी, थोड़े चावल, फूल लेके कलश के अंदर डाल दें। उसके ऊपर 5 आम के पत्ते तिलक लगा के रखें। फिर एक छोटी कटोरी में चावल डाल के उसके ऊपर रखें। चावल के ऊपर आप चाहो तो नारियल कलावा बांध के तिलक लगा के रख सकते हैं, नहीं तो दीपक भी रख सकते हैं। वहाँ पर आपके पास जो भी औजार हो वो भी रखें। विवाहित लोग ये पूजा अपनी पत्नी के साथ ही करें। अपने और अपनी पत्नी के हाथ में रक्षा सूत्र बांधकर ही पूजा शुरू करें। फिर दीपक जला के हाथ में जल, फूल, चावल लेके भगवान विश्वकर्मा का ध्यान करते हुए पूजा का संकल्प लें। अपना नाम और गोत्र बोलते हुए कहें कि मैं भगवान विश्वकर्मा का पूजन करने जा रहा हूँ। मेरी समस्त प्रकार की इच्छाओं, अभिलाषाओं कामनाओं को भगवान आप पूरा करो। फिर उल्टे हाथ में पीली सरसों लेके सीधे हाथ से उसे फिर सभी दिशाओं में छोड़ें कि हम भगवान विश्वकर्मा का पूजन कर रहे हैं। अगर किसी भी प्रकार की नेगेटिविटी या कोई गलत प्रभाव है तो यहाँ से दूर हो जाए। इससे आपके कारोबार में आ रही सारी बाधाएं दूर हो जाएंगी। फिर हाथ में चावल फूल लेके सभी देवताओं का आवाहन करें। पहले गणेश जी का करें, फिर कलश में सारे देवताओं का करें, फिर विश्वकर्मा जी का करें और कहें कि आप सब अपना अपना स्थान ग्रहण करें और मेरी पूजा स्वीकार करें। फिर सबसे पहले गणेश जी की पूजा करें। ओम गण गण पताए नमः बोलते हुए करें। शुद्ध जल से छींटा देते हुए स्नान करवाएं। फिर गणपति जी को तिलक लगाएं, अक्षत अर्पित करें। फिर गणपति जी को दुर्वा चढ़ाएं। फिर वस्त्र के रूप में मौली अर्पित करें, फूल अर्पित करें, मिठाई, फलों या मेवों का भोग लगाएं। फिर कलश की पूजा करें, तिलक लगाएं, अक्षत फूल अर्पित करें, भोग लगाएं। फिर भगवान विश्वकर्मा की पूजा ओम विश्वकर्मे नमः बोलते हुए करें। जल का छींटा देते हुए स्नान करवाएं। अगर आप मूर्ति की पूजा कर रहे हो तो पंचामृत से भी स्नान करवा सकते हैं। जल से स्नान करवाने के बाद साफ कपड़े से पोंछ दें, चंदन का तिलक लगाएं, पीला वस्त्र अर्पित करें या वस्त्र के रूप में कलावा अर्पित करें, सफ़ेद या पीले फूल या फूलों की माला अर्पित करें, भोग लगाएं। किसी भी फल, मिठाई या पंचमेवों का भोग लगा सकते हैं। कोई भी मिठाई ना हो तो गुड़ मिश्री का भोग भी लगा सकते हैं। जल पीने के लिए अर्पित करें। फिर वहां रखे औजारों की पूजा करें, तिलक लगाएं, अक्षत लगाएं, फूल चढ़ाएं। फिर दक्षिणा अर्पित करें, धूप दीप अर्पित करें। फिर घी के दीपक या कपूर से आरती करें। अगर आप फैक्ट्री, दुकान, ऑफिस आदि जगहों पर पूजा कर रहे हैं तो अपने कर्मचारियों और दोस्तों के साथ मिलकर ही विश्वकर्मा भगवान की आरती करें और प्रसाद बांटें। मशीनों, औजारों की पूजा करने के बाद हवन करने का भी विधान है। आप चाहे तो हवन भी करवा सकते हैं। फैक्ट्री या व्यवसाय की जगह पर कर रहे हैं तो भगवान विश्वकर्मा की पूजा के बाद अपनी फैक्ट्री, वर्कशॉप या कारखाने के औजारों, मशीनों या वाहनों की पूजा करें। स्वास्तिक बनाएं, टीका लगा दें, मौली बांध दें, एक फूल चढ़ा दें। इनकी अच्छी तरह से सफाई करके ही पूजा करें। इस दिन भगवान विष्णु की पूजा भी ज़रूर करें। पूजा के बाद क्षमा याचना करें कि भूल से कोई भूल हो गई हो तो उन्हें क्षमा करें और अपने अपराधों के लिए भी माफ़ी मांगें और उनसे कारोबार में उन्नति का वरदान मांगें। विधि विधान से पूजा करने से देवशिल्पी विश्वकर्मा की कृपा बरसती है।
जिससे व्यापार में लाभ मिलता है। जिस आसन पर बैठे हो उस आसन के नीचे जल छिड़क के अपने माथे पर जरूर लगा लें, इससे पूजा का पूरा फल मिलता है। अब मैं आपको मंत्र बताती हूँ जिसका जप विश्वकर्मा पूजा के समय करना है। ये मंत्र है ओम आधार शक्तपे नमः, ओम कुमिये नमः, ओम अनंतम नमः, ओम पृथ्वये नमः, ओम श्री सृष्टन्य सर्वसिद्धय विश्वकर्माया नमो नमः। जप के लिए आप रुद्राक्ष की माला का प्रयोग करें। अब मैं आपको बताती हूँ कि कौन से ऐसे काम हैं जो आपको बिल्कुल नहीं करने हैं। अपने घरों और कार्यालय में इस्तेमाल किए जाने वाले औजारों और उपकरणों को कभी गंदा ना रखें। उनकी साफ सफाई और इनकी अच्छी देखरेख करें। पूजा का मतलब केवल यह नहीं है कि धूप दीप जल फूल चढ़ाएं, उनकी साफ सफाई, इनकी अच्छी देखरेख करना ही असली विश्वकर्मा भगवान की पूजा है। दूसरा है कि विश्वकर्मा भगवान की पूजा के दिन अगर कोई भी आपसे टूल्स, औजार या कोई उपकरण मांगने आए तो टाल देना चाहिए। इससे आप अपने घर विश्वकर्मा जी को सम्मान देंगे, यह आपकी समृद्धि में भी सहायक होगा। तीसरा है कि आपके औजार, उपकरण आपकी रोजी रोटी हैं और साथ ही भगवान विश्वकर्मा के द्वारा बनाए गए हैं, तो इन्हें इधर उधर रखकर इनका अपमान ना करें। जब vishwakarma jayanti के दिन औजारों की पूजा करते हैं तो उन पर टीका जरूर लगाया जाता है। ऐसा करने से भगवान विश्वकर्मा प्रसन्न होते हैं। टीका करने का तात्पर्य यह भी है कि आपने उन उपकरणों की सुरक्षा करने का वादा किया है और उन्हें सहज कर रखने का संकल्प लिया है। इसलिए टीका लगाकर खुद से वचन ले कि आप अपने उपकरणों और औजारों की देखरेख करेंगे, उन्हें इधर उधर रखकर उनका अपमान कतई नहीं करेंगे। घर में या व्यवसाय के स्थान पर जो भी कल पुर्जों वाले संसाधन हैं उनको जंग ना लगने दें। ऐसा होना शुभ नहीं माना जाता है और इससे भगवान विश्वकर्मा भी प्रसन्न नहीं होते हैं। उनकी ऑयलिंग और ग्रीसिंग करें। ऐसा समझना चाहिए कि ऐसा करके आप विश्वकर्मा भगवान को स्नान और तिलक कर रहे हैं। इससे आपके उपकरण लंबे समय तक चलेंगे। पौराणिक मान्यता है कि भगवान विश्वकर्मा ने ही इस सृष्टि के हर तकनीकी चीज़ों का सृजन किया है, इसलिए वे सभी उन्हें बहुत प्रिय हैं। पांचवा है कि इस दिन औजारों की पूजा करने के बाद उनका प्रयोग बिल्कुल ना करें। इस दिन सभी काम रोककर मशीनों और औजारों की अच्छे से साफ सफाई कर उनकी पूजा की जाती है। पूजा करके उन वस्तुओं को रख दें, दूसरे दिन प्रणाम करके फिर उन वस्तुओं को उठा के अपना काम करें। छठा है, इस दिन काले रंग के कपड़े बिल्कुल ना पहने।
सातवां है पूजा के बीच में नहीं उठना। विश्वकर्मा भगवान की पूजा के बीच में नहीं उठा जाता है, इसलिए सारा इंतज़ाम पहले ही करके बैठें। फैक्ट्री में पूजा कर रहे हैं तो पास पड़े औजारों की पूजा पहले कर लें, बाकी सबकी पूरी पूजा होने के बाद करें। भगवान विश्वकर्मा की कृपा आप सब पर हमेशा बनी रहे। धन्यवाद।